नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, अब से कुछ ही देर पहले पाकिस्तान से एक ऐसी खबर आई है जिसका झटका हज़ारों किलोमीटर दूर बैठे अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडन को लगा है। और झटका हो भी क्यों ना, क्योंकि अब से कुछ ही महीने पहले अमेरिका ने पाकिस्तान के अंदर अपना सारा पैसा, सारा इन्फ्लुएंस, सारी पावर झोंक दी और वहाँ पर इमरान खान की सत्ता को उखाड़ फेंका और एक ऐसे आदमी को प्रधानमंत्री बनाया जो अमेरिका का वफादार था। जी हाँ, नवाज़ शरीफ के भाई शहबाज शरीफ। अमेरिका को उम्मीद यह थी कि शहबाज शरीफ के सत्ता में आते ही पाकिस्तान चीन से दूर जाने लगेगा और दोबारा फिर से अमेरिका के पाले में आ जाएगा। और ऐसा हुआ भी। शहबाज शरीफ ने प्रधानमंत्री बनते ही बहुत सारे ऐसे निर्णय लिए जो चीन को नाराज़ करने वाले थे और अमेरिका को खुश करने वाले। यहाँ तक कि चीन ये चाहता था कि पाकिस्तान में उसे सैन्य बेस बनाने की जगह मिले। शहबाज शरीफ वो मंजूरी देने को तैयार है ही नहीं। अब अमेरिका को पता है कि जब तक शहबाज शरीफ प्रधानमंत्री है तब तक ही ये खेल चलेगा, क्योंकि जैसे ही इमरान खान सत्ता में आएँगे चीन दोबारा फिर से पाकिस्तान को अपने प्रभाव में ले लेगा। और ये होने में ज्यादा समय भी बाकी नहीं है, क्योंकि अब से कुछ ही महीनों के बाद पाकिस्तान में जनरल इलेक्शन होने जा रहे हैं। और अभी स्थिति यह है कि इमरान खान बहुत ही मज़बूत हैं और उनका सत्ता में वापस आना लगभग तय है। इसीलिए शहबाज शरीफ के प्रधानमंत्री बनते ही अमेरिका ने बहुत सारे ऐसे निर्णय लिए जिससे कि पाकिस्तान की जनता इस नई सरकार से खुश रहे, शहबाज शरीफ को ही दोबारा प्रधानमंत्री बनाए। इसके लिए इन्होंने कश्मीर का कार्ड भी खेल दिया ताकि पाकिस्तान की जनता को ये लगे कि कश्मीर के मुद्दे पर अमेरिका हमारे साथ है और अमेरिका हमारा साथ तभी तक देगा जब तक शहबाज शरीफ प्रधानमंत्री है। लेकिन अमेरिका ने पाकिस्तान के अंदर पिछले तीन चार महीनों में जो भी किया उसका आज रिज़ल्ट डे था। आज अमेरिका को यह पता लगना था कि जो भी उसने खेल किया है उसमें उसे सफलता मिली है या नहीं। क्यों? क्योंकि आज पाकिस्तान के अंदर आठ सीटों पर उपचुनाव हुए थे, उनके रिज़ल्ट आने बाकी थे, जिसमें सीधी टक्कर थी इमरान खान की और सामने प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ की। और आप जानकर हैरान होंगे कि अमेरिका और शहबाज शरीफ को आज मुँह की खानी पड़ी है, क्योंकि आठ में से छह सीटें इमरान खान की पार्टी ने जीती है, वहीं एक सीट एक छोटी अन्य पार्टी को मिली है। और हैरानी की बात यह है कि इस समय जिस पार्टी का प्रधानमंत्री है, यानी कि मुस्लिम लीग नवाज़, उसे मात्र आठ में से एक सीट मिली है और उस पर भी बड़ी मुश्किल से जीत पाए हैं प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ की पार्टी। यानी कि अमेरिका ने अब तक पाकिस्तान में जो भी किया सब फेल रहा है। जो बाइडन की पूरी की पूरी प्लानिंग ध्वस्त हो चुकी है और पाकिस्तान के अंदर इमरान खान की हवा अब और ज्यादा तेजी से बहेगी और अमेरिका का सब कुछ जो भी किया कराया है सब मिट्टी में मिलने वाला है, क्योंकि अब से कुछ ही महीनों के बाद पाकिस्तान में जनरल इलेक्शन है और कहा यह जा रहा है कि इन इलेक्शन में इमरान खान प्रचंड बहुमत के साथ सत्ता में आएँगे, जितनी आज तक किसी भी पार्टी को ना मिली हो। इतना तगड़ा मैसिव सपोर्ट है उन्हें। लेकिन आपका सवाल होगा कि इस पूरे मामले से भारत को क्या फ़ायदा और नुकसान है? तो देखिए, आज जो हुआ है इससे भारत को फ़ायदा ही फ़ायदा है। क्यों? क्योंकि इमरान खान सत्ता में आते ही पाकिस्तान को दोबारा फिर से पश्चिमी देश और अमेरिका से दूर करना शुरू करेंगे, जैसे उन्होंने पहले किया, और चीन के और क्लोज ले जाएँगे। और इससे भारत का फ़ायदा यह है कि अभी तक कुछ पश्चिमी देश पाकिस्तान को बी प्लान के तौर पर देखते थे, अब उनका जो बी प्लान है वो ध्वस्त हो जाएगा। सारे के सारे पश्चिमी देशों को और अमेरिका को एकजुट होकर भारत का ही समर्थन करना पड़ेगा। और दूसरा फ़ायदा ये कि इमरान खान जैसे जैसे पाकिस्तान को पश्चिमी देशों से दूर ले जाएँगे, पाकिस्तान एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट या ब्लैक लिस्ट में आपको मिलेगा। पाकिस्तान को जो पश्चिमी देशों से अरबों के लोन मिलते आए हैं, आईएमएफ जो उन्हें मुँह उठाकर कभी भी पैसा दे देता है, वो भी बंद होगा, जैसे कि पिछले कार्यकाल में हुआ था इमरान खान के। यानी कि पाकिस्तान को सपोर्ट और फंडिंग पश्चिमी देशों से बंद होगी और ये भारत के लिए बहुत बड़ी चीज है। हालाँकि इस पर आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.